हलो गाईज तो कैसे हैं आप सब लोग तो अभी मैं आपके सामने आ चुका हूँ गाईज तो आज हम बात करेंगे कि किस तरह के questions जो है जेके SSB का नया pattern जो है वो किस तरह हैं तो मैंने आपके लिए थोड़े से questions लाएं है कि आपको बताया idea दिया जाए कि किस तरह के questions जो है जेके SSB अब अपने exams में जेके के पूछ रहा है तो एक idea जो है आपको यहां से एक बनाना है कि किस तरह के questions आपको आप जे के SSB जो है वो डाल रहा है तो आपको किस लेवल की स्टडी करके जो है आपको नेक्स्ट एक्जैम में जाना है तो हम एक तरह के 7-8 कोशन यहाँ पर प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपको पता लग जाएगी तो आज मैंने कोशन उठाए हैं पोलिटिकल और फिजिकल डिवीजन साफ इंडिया से कोशन तो 6-7 कोशन में आपको पूछूंगा यह आपके VLW और फा एक्जैम के लिए काफी इंपॉर्टन रहने वाला है तो यह आपको एक टापिका आइडिया देने के लिए अरीजनेत फ्राम तो काली गंगा रिवर आपको पता ही है यह त्रिब्यूटरी है गंगा रिवर की आपको بتाना है यह कहां से औरिजनियेत होती है etwas गयूप मिलाम कलेशर से औरिजने Bach बटूरा कलेशर से चौराबारी गलाशर रिवर्स में से अगर आपको कोशन देखने को मिला तो इस तरह का कोशन आपको JKSSB आराम से जो है वो पूछ सकती है कोई बड़ी बात नहीं होगी next question अगर आप देखें the melting of which glacier तो कोण सा glacier है जो कि melt हो रहा है has led to the formation of a lakes गांदी सरोवर तो lakes में से अब आपको कोशन डिरेक्ट नहीं पूछे जाएंगे बलकि इस तरह को कोशन आपको lakes में से पूछा जाता है तो rivers में से question में आपको उपर example दे दी और lakes में से आपको इस तरह को कोशन पेपर में पूछा जा सकता है कि कोण सा glacier जो था melt होने की वज़ा से जो है लेक बना गांदी सरोवर तो क्या वो मिलाम glacier है चोराबारी glacier है रंडन glacier है या पुनमा glacier है तो इस तरह से बिल्कुल options को इस तरह से बना देता है कि SSB को बिल्कुल idea ना लग सके जीज़ को एक question मुझे आया थो डिरेक्ट जो था डेर्स पूछ ली गई थी 1996, 1997, 1990 day तो बिल्कुल tough कर रही है कि SSB अपने options को अपने questions को तो यहां पर आप देख सकते हैं तो कौन सा glacier जो है melt होने के बाद जो है लेक बना गांधी सरोवर तो मिलाम glacier, चोरा बारी glacier, रंडन glacier या पुनमा glacier तो गाइस इसका answer है चोरा बारी glacier तो इस तरह से question जो है जेकी SSB फ्रेम कर रहा है तो आप खुद answer देखें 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 आपको कितना मुश्किल यहां पर लग रहा है तो कौन सी वैली है जो दोला धार और पीर पंजाल रेंज के बीच में है और जिसको वैली आफ गार्स के नाम से भी जाना जाता है क्या वो मलाना वैली है सपीती वैली है कुलू वैली है या कांगड़ा वैली है तो खुद से आप answer देनी के कोशिश करें और फिर देखें कि आपका answer जो है वो सही हो रहा है तो गाई इसका जो right answer है वो है कुलू वैली को Valley of Guards के नाम से भी जाना जाता है और यह दोलादार और पीर पंजार रेंज के बीच में आपको देखने को मिलेगी तो इस तरह के कोशन जेके SSB आजकल जो है बिल्कुल out of the box होके कोशन पूछ रहा है ताकि इस तरह के कोशन पूछे जाए ताकि लड़का उस को ना कर सके स्टूडेंट उसको अटेम्ट ही इसका जो right answer है वो है मर्खा वैली तो मर्खा वैली आपको लदाख में देखने को मिलेगी तो बाकी यह वैली जो है यह बाकी जगाओं पे हैं बलकि मर्खा वैली आपकी जो है एक लोती वैली है जो कि आपको लदाख में देखने को मिलेगी अगले कोशन की तरफ चलेंग यह थोड़ा सा easy question है तो guys इसका जो right answer है वो अगर आपने दे दिया तो उसका right answer sedimentary rocks तो ट्रांस हमालियन रेंजिस जो है वो sedimentary rocks से बनी हुए तो इस तरह के question जे कैसे भी पूछा जो कि थोड़े fact and figures पे based हो next question के तरह चलेंगे great himalayas are separated from trans himalayan region by तुए आपको बताना है कि जो great himalayas और trans himalayan है यह एक दूसरे से separate हुए है कोंसी line से तो आपने उस line का नाम बताना है guys तो जल्दी से आप उस line का नाम वो बताए कि ट्रांस हमालियन ranges और himalayans ranges जो है कोंसी line से जो है वो अलग हुए है तो guys इसका इंडस-sanghpoh-siture zone भी बोलते हैं इंडस-sanghpoh यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ इसको जो है hig line को indus-sanghpoh-siture zone के नाम से भी जाना जाता है I-E-S-Z के नाम से भी hig line को I-T-S-Z के भी जाना जाता है वाइँ होप आपको मज़़ा आ रहा होगा कि किस तरह के question जे के SSB frame आज कल कर रहा है next question आप देख सकते हैं world steepest mountain peak world की steepest mountain peak आपकी कौन सी yes में से यहाँ पर देखा जाए तो इसका right answer जो है रखा पोशी तो यह आपके लिए शाहिद मेरे साब से easy answer रहा होगा next question देखे तो which range act as water divide between Indus river and Shok river तो Indus river और Shok river के बीच में जो है कौन सी range है जो water divide की तरह काम करती है तो guys इसका जो right answer है आपना hope answer दे दिया होगा तो इसका right answer लदाख range तो guys इस तरह के question जो है JKSS भी आजकल frame कर रही है ताकि लड़का उसको attempt ही ना कर सके तो ये guys एक computer का question यहाँ पे आगया which of the following is fast test तो आजकल इस तरह के question नहीं पूछे जा रहे हैं बिल्कुल easy question है आप इसका comment section में इसका answer दे तो guys इस तरह के question JKSS भी आजकल frame कर रहा है तो लड़का उसको attempt ही ना कर सके तो जो recent paper हुआ है JKSI का उसमें 40 question तो बिल्कुल जो मैंने उपर आपको question बताए इसी level के question थे 40 से 50 question हर shift में ताकि बच्चा उनको attempt ही ना कर सके तो इस level के question JKSS भी आजकल जो है अपनी papers में डाल रहा ताकि cut-off को जो है वो neutralize किया जा सके तो I hope एक idea आपको यहाँ से मिल गया बाकि अगर इस तरह के question आप solve करना चाहते हैं JKSSB, FAW और VLW के लिए practice करना चाहते हो तो आप हमारे telegram group को join कर सकते हैं जिसका link जो है मैं description में डाल दूँगा बाकि VLW के लिए आपको 8 mock test जो है वो मिल जाएंगे जिस just 99 rupees में उसके लिए आपको हमारी app को download करना पड़ेगा जिसको आप play store से जो है download कर सकते हैं तो thank you guys मिलते हैं next video के साथ